राइस कंजम्पशन कितना हेल्दी या अनहेल्दी है, चावल का मेरे blood glucose पर क्या प्रभाव पड़ता है, and last but not the least, हम चावल के blood glucose इम्पैक्ट को कैसे कम कर सकते हैं। Hello and welcome to Nourishing Kaka. अब वैसे तो लोग राइस कल्टीवेशन को या कंजम्पशन को चाइना से एसोसिएट करते हैं, लेकिन कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि चावल की ऑर्गेनाइज्ड खेती पहली बार पूरी दुनिया में हमारे अपने देश भारत में की गई थी और वो सिलसिला आज भी जारी है। और वैसे तो चावल की खेती हमारे पूरे देश में की जाती है, लेकिन बंगाल में, जिसे पहले वेस्ट बंगाल कहा जाता था, चावल को एक टोटली डिफरेंट पैशन के साथ उगाया जाता है। बंगाल में चावल की खेती के लिए लगभग 50 लाख हेक्टेयर ज़मीन का उपयोग किया जाता है। बंगाल के लगभग हर हिस्से में चावल उगाया जाता है और यहाँ चावल को तीनों सीजन्स में उगाया जाता है, जिन्हें वहाँ की भाषा में कहा जाता है अमन, औस और बोरो, तीनों सीजन्स में। और ये ट्रेडिशन पिछले कई हजार सालों से चालू है। इतिहास हमें बताता है कि एक ज़माने में बंगाल में चावल की खेती इतने बड़े पैमाने पर होती थी, चावल का प्रोडक्शन इतने बड़े पैमाने पर होता था कि उससे न सिर्फ डोमेस्टिक नीड्स पूरी हो जाती थी, बल्कि चावल का एक्सपोर्ट भी किया जाता था। कई एग्रीकल्चरल एक्सपर्ट्स का कहना है कि एक ऐसा समय था जब बंगाल में हजारों किस्मों का चावल उगाया जाता था। अबुल फजल, जो कि बादशाह अकबर, एम्परर अकबर के कोर्ट में या दरबार में एक बहुत बड़े मिनिस्टर हुआ करते थे, उन्होंने जिक्र किया है कि यदि बंगाल में पैदा होने वाले हर चावल की किस्म का सिर्फ एक दाना, सिर्फ एक ग्रेन भी कलेक्ट किया जाए तो भी एक बहुत बड़ा मटका या वेस भर जाएगा। अब बंगाल में आज की तारीख में इतने सारे राइस वेराइटीज तो खैर नहीं उगाई जाती, लेकिन आज भी यदि आप बंगाल के गांवों में, बंगाल के गांवों की हाट बाजारों में चक्कर लगाएंगे तो आपको चावल की दर्जनों वैरायटीज देखने सुनने को मिलेंगी। आपको जलधि, सविता, पटनई, मंदिरा, नटनागिनी जैसी राइस वैरायटीज के नाम सुनने को मिलेंगे, खूबसूरत नाम सुनने को मिलेंगे। और यदि आपकी किस्मत अच्छी होगी तो आपको चावल की एक ऐसी वैरायटी भी देखने को मिल सकती है जिसे हार्वेस्ट करने में पूरे 11 महीने लगते हैं। नॉर्मल वैरायटीज को 4 महीने में हार्वेस्ट कर लिया जाता है। और आपको एक ऐसी वैरायटी भी देखने को मिल सकती है जिसका प्लांट एक ही दिन में 20 सेंटीमीटर्स तक बढ़ जाता है। आपको एक ऐसी शॉर्ट ग्रेन राइस वैरायटी भी दिखाई दे सकती है जिसका रंग डार्क ब्राउन होता है और जिसके स्वाद में इंटरेस्टिंगली जीरे की झलक होती है, जीरे की स्पाइसी हिंट होती है और इसलिए उसका नाम ही है कालो जीरा राइस या ब्लैक कमिन राइस। और यदि आपकी किस्मत अच्छी है तो आपको एक ऐसी शॉर्ट ग्रेन राइस वैरायटी भी दिखाई दे सकती है जो अपनी सुगंध के लिए और अपने मीठे स्वाद के लिए, अपने बटरी टेस्ट के लिए जानी पहचानी जाती है। इस वैरायटी का नाम है गोविंद भोग और इसका उपयोग पायेश या राइस पुडिंग बनाने के लिए किया जाता है। और जैसा कि इसके नाम से ही जाहिर है, इसका उपयोग गोविंद जी को भोग लगाने के लिए किया जाता है। अब ये मेरा सौभाग्य है कि मैं बंगाल के लगभग हर ज़िले में कई दिनों तक रहा हूँ और चावल की खेती करने वाले कई किसान भाइयों से और एक्सपर्ट्स से मिला हूँ। और उन्हीं सब मुलाकातों की वजह से, उन्हीं सब किसानों के संपर्क में रहने की वजह से मैं चावल के बारे में ये जो दो चार चीज़ें हैं वो जानता हूँ। और एक बार जब आप बंगाल में काफ़ी दिनों के लिए रह लेते हैं तो आपका चावल से एक टोटली नए तरह का रिश्ता कायम हो जाता है। और ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि चावल मेरी ज़िंदगी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। आजकल तो मैं खैर चावल ज़्यादा नहीं खाता क्योंकि मैं अधिकतर समय या तो इंटरमिटेंट फास्टिंग कर रहा होता हूँ या कीटोजेनिक डाइट फॉलो करता हूँ या कभी-कभी ओमैड या one meal a day diet follow करता हूँ। लेकिन फिर भी जब भी मुझे मौका मिलता है चावल मेरी प्लेट में मौजूद होता है। और इसीलिए कुछ दिन पहले मैंने चावल की एक इजी रेसिपी खाकर उसके blood glucose के इम्पैक्ट को जानने और समझने की कोशिश की और उसके लिए मैंने Garlic fried rice की एक बड़ी सर्विंग बनाई थी। Garlic fried rice ये एक मेरी ही खुद ही डेवलप की हुई छोटी सी रेसिपी है, एक बहुत ही सिंपल डिश है। इसके लिए मैंने कुछ Red rice को रात को भिगो कर रखा था, उसे सुबह बॉईल किया और फिर उसे मस्टर्ड, गार्लिक और फ्रेशली ग्राउंड कोकोनट या डेसिकेटेड कोकोनट के साथ स्टर फ्राई किया, कुछ ग्रीन चिली, सॉल्ट, पेपर, इस तरह की चीज़ें। और उस दिन चावल के blood glucose impact को समझने के लिए मैंने इस Garlic fried rice की दो बड़ी सर्विंग्स खाई। इनफैक्ट वो दो से भी थोड़ी ज़्यादा थी, टू एंड हाफ सर्विंग्स कहना चाहिए, जिनका वज़न आधा किलो से भी ज़्यादा था।
और उन्हें मैंने खाना शुरू किया था दोपहर को ग्यारह बजकर बावन मिनट पर और उस वक्त मेरा बेसलाइन blood glucose था 75 या 75 और उसके बाद लगभग 40 मिनट के टाइम लैप के बाद जब मैंने blood glucose की हाईएस्ट रीडिंग नोट की तो वो थी एक या 127। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि Garlic fried rice की इतनी बड़ी क्वांटिटी खाने के बावजूद, लगभग आधा किलो राइस खाने के बावजूद मेरे blood glucose में कोई बड़ा जंप नहीं आया। मुझे याद है कि कुछ ही दिन पहले मैंने एक सिमिलर एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया था रसगुल्ले पर, वो भी बंगाल की ही एक रेसिपी है। उस वक्त एक रसगुल्ले को खाने के बाद मेरा blood glucose 149 milligrams पर डेसीलीटर तक पहुंच गया था। इसी तरह से आ, कुछ दिन पहले मैंने देसी चाय की सिर्फ एक कप, एक प्याली चाय पीकर उसका blood glucose impact देखा और उस वक्त मेरा blood glucose 149 तक पहुंच गया था। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, कहाँ एक 70 ग्राम वज़न वाला रसगुल्ला, कहाँ एक देसी चाय की प्याली, एक छोटी सी छोटा कप, और कहाँ आधे किलो से भी ज़्यादा Garlic fried rice की एक डिश जो इतनी होलसम थी, इतनी फुलफिलिंग थी कि उसे खाने के बाद कई घंटों के समय तक मुझे कोई दूसरी चीज़ खाने का ख्याल भी नहीं आया। और इस डिफरेंस के बावजूद उसका blood glucose impact रसगुल्ले और देसी चाय से भी कम था। इन छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट्स से ये एकदम साफ हो जाता है कि चावल उतना बुरा नहीं है जितना इसे बदनाम किया गया है। आज हमारे देश में चावल का नाम इतना खराब हो गया है कि जैसे ही किसी व्यक्ति को Blood Sugar की प्रॉब्लम होती है, जैसे ही किसी व्यक्ति का वज़न थोड़ा भी ज़्यादा हो जाता है, तो उसे जो सबसे पहली हिदायत या सलाह दी जाती है वो यही होती है कि भैया अब तू ये चावल वावल खाना बंद कर, तेरा इस जन्म में चावल खाने का जो कोटा था वो पूरा हो गया। लेकिन जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमें चावल से बेइंतहाशा डरने की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत है तो सही चावल का चुनाव करने की। और यहाँ सही चावल से मेरा मतलब है एक ऐसे चावल का चुनाव करने की जिसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम हो, जिसका आपके blood glucose पर इम्पैक्ट कम हो। और एक बार जब आप सही चावल का चुनाव कर लेते हैं तो ऐसी रेसिपीज़ का चुनाव करने की ज़रूरत है जो उसमें इस्तेमाल किए गए चावल का ग्लाइसेमिक लोड और भी ज़्यादा कम कर दे।
फॉर एग्जाम्पल, मेरी इस प्रेजेंट रेसिपी में, Garlic fried recipe में, Garlic fried rice की रेसिपी में काफ़ी मात्रा में freshly desiccated coconut, freshly grated coconut का इस्तेमाल किया गया था, जिसमें काफ़ी मात्रा में नेचुरल फैट्स होती हैं, सैचुरेटेड फैट्स होती हैं, और वो भी मील का ग्लाइसेमिक लोड काफ़ी हद तक कम कर देती हैं। ग्लाइसेमिक इंडेक्स की इंटरनेशनल टेबल के अनुसार बॉइल्ड वाइट राइस का ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहत्तर के आसपास होता है, 72, लेकिन Red rice का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 55 के आसपास होता है। तो यदि आप चावल के Blood Sugar पर होने वाले इम्पैक्ट को कम करना चाहते हैं तो एक ऐसे चावल को सिलेक्ट कीजिए जिसकी पोस्ट हार्वेस्ट प्रोसेसिंग कम से कम की गई हो, जिसकी मिलिंग और पॉलिशिंग कम से कम की गई हो। इस एक्स्ट्रा मिलिंग और पॉलिशिंग का चावल के blood glucose impact पर कितना फ़र्क पड़ता है, उसके लिए मैं आपको अपने द्वारा किए गए दो एक्सपेरिमेंट्स के बारे में बताता हूं। पहले एक्सपेरिमेंट में मैंने जीरा राइस की एक सर्विंग खाई थी और उसे खाने के बाद मेरा blood glucose लेवल 77 या 77 से बढ़ते बढ़ते 156 तक पहुंच गया, 156। एक दूसरे एक्सपेरिमेंट में मैंने पुलिहोरा, जो कि साउथ इंडिया की एक बहुत ही फेमस रेसिपी है, जिसे पुलियोधरई या पुलियोघरे भी कहा जाता है, उसकी एक स्टैंडर्ड सर्विंग खाई थी और उसे खाने के बाद मेरा blood glucose लेवल 68 या 68 से बढ़ते बढ़ते 155 तक पहुंच गया। अब जैसा कि आप जानते हैं कि वो चाहे पुलिहोरा हो या जीरा राइस, इनमें जनरली वाइट राइस का ही उपयोग किया जाता है और वही मेन इंग्रेडिएंट भी होता है, उसके अलावा और कुछ खास ज़्यादा नहीं हो सकता होता है। तो आप देख सकते हैं कि यदि आप चावल आ, किसी coloured rice वैरायटी का चुनाव करते हैं, यदि आप ब्राउन राइस या Red rice या ब्लैक राइस या वाइल्ड राइस जैसी राइस वैरायटी का चुनाव करते हैं, तो आपको चावल से बेकार में ही डरने या घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब यदि आप किसी कारणवश due to some reason red rice या ब्राउन राइस या ब्लैक राइस या वाइल्ड राइस जैसे राइस वेराइटीज़ को नहीं खा पाते या खा सकते और आप साधारण वाइट राइस ही खाना चाहते हैं जो कि हमारे मार्केट्स में जनरली अवेलेबल होता है, तो उसके blood glucose impact को कम करने के लिए आप मेरी blood glucose clearing tool kit का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस टूल किट में पांच टूल्स हैं। पहला टूल है ऐड फाइबर, और इसका मतलब है कि जब भी आप वाइट राइस खाएं तो उसके साथ काफ़ी मात्रा में सब्जी खाएं या फिर काफ़ी मात्रा में छिलके वाली दाल खाएं। ऐसा करने से आपको सब्जियों से या छिलके वाली दाल से मिलने वाला फाइबर आपके वाइट राइस के ग्लाइसेमिक लोड को काफ़ी हद तक कम कर देगा।
Blood glucose को कम करने का जो दूसरा तरीका है इस टूल किट में, वो है कि आप वाइट राइस की जो डिश बनाएं उसमें आप थोड़ा सा विनेगर या लेमन जूस मिलाएं। ऐसा करने से भी उस वाइट राइस की डिश का ग्लाइसेमिक लोड कुछ हद तक कम हो जाएगा। अब यदि आप वाइट राइस की अपनी डिश या रेसिपी में विनेगर या लेमन जूस नहीं मिलाना चाहते तो उसका भी एक वे आउट है, जो तीसरा तरीका है, और वो ये कि आप वाइट राइस की डिश खाने से पहले लगभग एक पाँच दस मिनट पहले एक tablespoon apple cider vinegar पानी के एक गिलास में मिलाकर पी लें। ऐसा करने से भी आपके blood glucose इम्पैक्ट में कुछ कमी आ जाएगी। Blood glucose कम करने का जो चौथा तरीका है वाइट राइस खाने के बाद, वो ये कि आप वाइट राइस की डिश यदि कल खाने वाले हों तो उसे आज ही पका लें और पकाने के बाद आप उसे ठंडा करें अपने किचन के प्लेटफॉर्म पर, और ठंडा करने के बाद आप उसे फ्रिज में रख दें और कल जब आपको उसे खाना हो तो आप फिर उसे फ्रिज से बाहर निकालें और फिर से गर्म करें। ऐसा करने से आपके वाइट राइस में रेजिस्टेंट स्टार्च डेवलप हो जाएगा और उसके चलते उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कुछ हद तक कम हो जाएगा। और blood glucose कम करने का जो पांचवा तरीका है वो ये कि जब भी आप वाइट राइस खाएं तो उसके तुरंत बाद आप कम से कम आधा घंटा पैदल चलें। यदि आप आधा घंटा पैदल नहीं चल सकते तो 15-20 मिनट पैदल चलें। यदि वो भी पॉसिबल नहीं है तो कोई अन्य एक्सरसाइज करें आपकी अपनी चॉइस की। ऐसा करने से भी आपको ग्लूकोज क्लियरिंग में कुछ हद तक सहायता मिलेगी। तो अगली बार जब आप चावल खाने बैठे हैं तो याद करें बंगाल के किसानों को, याद करें हमारे पूरे देश के किसानों को जो अपनी कमर तोड़ मेहनत से पूरा साल मेहनत करने के बाद ये खूबसूरत और वर्सेटाइल फूड ग्रेन हम लोगों के लिए पैदा करते हैं और उनके द्वारा पैदा की गई सैकड़ों हज़ारों राइस वेराइटीज़ में से अपने लिए सही वैरायटी का सिलेक्शन करें। ऐसा चावल सिलेक्ट करें, ऐसा चावल खाएं जिसकी मिलिंग और प्रोसेसिंग और पॉलिशिंग ज़रूरत से ज़्यादा ना की गई हो, जिसका ब्रांड काफ़ी हद तक इंटैक्ट हो। And last but not the least, उस चावल को खाने के पहले और बाद में इस blood glucose clearing kit का इस्तेमाल करें। यही कुछ तरीके मैं खुद अपनी डेली लाइफ में डेली बेसिस पर अपनाता हूं और इन्हीं कुछ छोटी-छोटी सावधानियों की वजह से मेरा blood glucose लेवल और मेरा वज़न भी दोनों चीज़ें एक स्टेबल जोन में, एक सेफ जोन में रहते हैं। और जैसा कि मैं हर वीडियो में कहता हूं कि यदि मुझ जैसा साधारण व्यक्ति ये सब कर सकता है तो ऐसी कोई वजह नहीं है कि आप ऐसा क्यों नहीं कर सकते। ज़रूरत है तो चावल जैसे रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स के खतरों को समझने की, ज़रूरत है तो उनके कंजम्पशन को कुछ कम करने की, इस तरह की blood glucose clearing tool kit के इस्तेमाल करने की।